अशुक नगर में जमीन विबात कई दफा इतने बढ़ जाते हैं कि खूनी संघर्स या हत्या की मामली जब तक पहुंच जाते हैं ऐसा ही एक मामला जिला मुख्याले अशुक नगर के सामने आया है जहाँ पर जमीन विबात की चलती एक भाई ने अपने ही चचेरी भाई को स पुलिस की सूजबूच की चलती हत्याकांट के दस दिन के भीतर ही पुलिस ने हत्या की दोनों आरोपियों को पकड़ने में सफलता प्राप के लिए है साथ ही पुलिस ने आरोपियों के कबजे से हत्याकांट में प्रमुक दो कट्टे सहित तीन जिंदा कार्टू स्भी व पुलिस अदिक्षक रगबंस भदोरिया ने बताया कि आरोपियों पर पूर्ड में भी अलग अलग खानों में कई केस दर्ज थे